नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में कर समाधान योजना की शुरुआत। Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने बुधवार को कर समाधान योजना की शुरुआत की है। इस मौके पर उन्होंने वाणिज्य कर विभाग की योजना की प्रशंसा की। उन्होंने कहा है कि इस योजना के तहत जहां व्यवसायियों के लंबित मामलों का निष्पादन होगा, वहीं सरकार को भी राजस्व की प्राप्ति होगी। बता दें, वाणिज्य कर विभाग ने कर समाधान योजना की शुरुआत की है, जिसके तहत व्यवसायियों के पास बकाया और इससे संबंधित विवादों का निपटारा किया जाएगा। बुधवार को विभाग द्वारा आयोजित कार्यक्रम के दौरान इसकी शुरुआत वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने की है। इस मौके पर विभागीय सचिव आराधना पटनायक सहित बड़ी संख्या में व्यवसायी उपस्थित थे। बता दें, इस मौके पर वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि कर समाधान योजना से जहां व्यवसायियों के लंबित मामलों का निष्पादन होगा, वहीं राज्य सरकार को टैक्स के रूप में बकाया राशि भी प्राप्त होगी। उन्होंने कहा है कि लंबे समय से न्यायालयों में मामले चल रहे हैं, यदि इसका समाधान हो जाए तो न्यायालय, व्यवसायियों और सरकार के अधिकारियों का समय बचेगा। साथ ही राज्य सरकार को राजस्व के रूप में पैसा भी मिल जाएगा। इसलिए विभागीय अधिकारियों को यह निर्देश दिया गया है कि विवादित मामलों का समाधान अधिकारी अपने स्तर से करे, ताकि सभी का समय बच सके और सरकार को भी राजस्व की प्राप्ति हो सके। गुमला के अंजन धाम में बनेगा सबसे बड़ा हनुमान मंदिर। अंजन धाम हनुमान जन्म स्थल न्यास के अध्यक्ष अनिल कुमार पांडे ने बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि अंजन धाम में हनुमान जी का सबसे बड़ा मंदिर बनाया जाएगा। इसके लिए कचहरी के बैंक ऑफ इंडिया में खाता भी खोला गया है। नए मंदिर में 100 बेड का धर्मशाला और 150 बेड का वृद्धाश्रम भी बनाया जाएगा। उन्होंने कहा है कि Jharkhand के अंजन धाम में हनुमान जी के जन्म का प्रमाण मिला है। इसी जगह पर हनुमान जी ने फल समझकर सूर्यदेव को निगल गए थे। इसी वजह से नेतरहाट में भगवान सूर्य सनराइज और सनसेट के समय देखे जाते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सचिव देवव्रतनाथ सहदेव, उपाध्यक्ष परमानंद चौबे, उप सचिव रामाशंकर शुक्ला, कोषाध्यक्ष अनूप कुमार गुप्ता और पुजारी चंद्रशेखर दुबे मौजूद थे। 23 फरवरी से सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारी का आंदोलन। Jharkhand में स्वास्थ्य सेवा भगवान भरोसे है। कभी डॉक्टरों की हड़ताल तो कभी नर्सों की हड़ताल, अब तो सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारी भी आंदोलन पर चले जा रहे हैं। बता दें, ऐसे में मरीज को भगवान भगवान ही करना पड़ेगा। बता दें, Jharkhand में स्वास्थ्य विभाग के कर्मियों का लगातार अलग अलग मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन चल रहा है। एनएचएम के अनुबंधित कर्मियों के अनिश्चितकालीन हड़ताल और सहियाओं के प्रदर्शन के बाद अब राज्य भर के सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारियों ने भी गुरुवार से Ranchi में प्रदर्शन करने की घोषणा की है। 23 फरवरी को राज्य भर के सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारी नेपाल हाउस स्थित सचिवालय का घेराव करेंगे। वहीं 24 फरवरी को राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के डोरंडा स्थित आवास का घेराव और 25 फरवरी को मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने की घोषणा की है।
Jharkhand में सुखाड़ का साइड इफेक्ट, 33 लाख टन कम हुआ धान। पिछले वर्ष मानसून की बेरुखी की वजह से Jharkhand में धान की उपज प्रभावी हुई है। 2021 की तुलना में 33 लाख टन धान की पैदावार कम हुई है। वहीं अन्य खरीफ फसलों के उत्पादन पर भी इसका असर पड़ा है। बता दें, वर्ष 2022 में Jharkhand के 22 जिलों के 226 प्रखंड सुखाड़ की चपेट में थे। इस सुखाड़ का इफेक्ट यह पड़ा है कि राज्य में वर्ष 2021 की अपेक्षा धान का उत्पादन 33 लाख टन कम हुआ। वर्ष 2021 में जहां राज्य में तिरपन लाख टन धान का रिकॉर्ड उत्पादन हुआ था, वहीं अन्य खरीफ फसलें जैसे दलहन, तिलहन, मक्का की उपज भी वर्ष 2021 की अपेक्षा काफ़ी कम हुई है। बोकारो में बर्ड फ्लू से dumka में मचा हड़कंप। बोकारो में बर्ड फ्लू की पुष्टि होने के बाद सरकार अलर्ट मोड में आ गई है। पशुपालन विभाग को सभी 10 प्रखंड में मुर्गों की जांच कर उनके खून का नमूना लेने का निर्देश दिया गया है। बता दें, विभाग ने इसका दायित्व जिला स्तर पर गठित पाँच सदस्यीय टीम को दिया है। यदि जांच में बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई तो विभागीय स्तर से आगे कार्रवाई की जाएगी। जिला पशुपालन पदाधिकारी अवधेश कुमार सिन्हा ने बताया है कि बोकारो में पुष्टि होने के बाद सरकार के स्तर से एक पत्र मिला है, जिसमें जिले के सभी 10 प्रखंड में मुर्गा की जांच कर रक्त का नमूना लेकर Ranchi भेजने को कहा गया। जांच के लिए जिला स्तर पर गठित पाँच सदस्यीय टीम को दायित्व दिया गया है। चार पुलिसकर्मियों की हत्या के आरोपी नक्सली अमन व मुनेश्वर एनआईए रिमांड में। लातेहार के चंदवा में मुकैया मोड़ पर नवंबर 2019 की रात पुलिस गश्ती दल पर हमला कर एक एएसआई और गृह रक्षा वाहिनी के तीन जवानों की हत्या के बाद हथियार लूटकर फरारी मामले में राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने दो नक्सलियों को रिमांड पर लिया है। बता दें, इन नक्सलियों में बिहार और औरंगाबाद जिले के कदिबरा क्षेत्र के भूपनगर का रहने वाला अमन गांझू और Jharkhand के लातेहार जिले के चंदवा क्षेत्र के मदमा का रहने वाला मुनेश्वर गांझू उर्फ मुंशी शामिल हैं। अमन गांझू ने बीते 28 दिसंबर को ही Jharkhand पुलिस के सामने आत्मसमर्पण किया था। Garhwa में बाबू दिनेश व घाटशिला में सोना देवी विश्वविद्यालय की होगी स्थापना। Jharkhand में दो और निजी विश्वविद्यालयों की स्थापना होगी। इसमें बाबू दिनेश सिंह विश्वविद्यालय तथा सोना देवी विश्वविद्यालय शामिल हैं। बता दें, बाबू दिनेश सिंह विश्वविद्यालय की स्थापना Vananchal education and welfare trust द्वारा Garhwa में और सोना देवी विश्वविद्यालय की स्थापना सोना देवी मेमोरियल एजुकेशन फाउंडेशन द्वारा पूर्वी सिंहभूम के घाटशिला में की जाएगी। Jharkhand विधानसभा के शीत सत्र के दौरान दोनों विश्वविद्यालयों से संबंधित विधेयक पारित हुए थे। तत्कालीन राज्यपाल रमेश बैस ने 14 फरवरी को दोनों विधेयकों पर अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी थी। राज्यपाल की स्वीकृति के बाद विधि विभाग ने दोनों निजी विश्वविद्यालय के अधिनियम को अधिसूचित कर दिया है।
पलामू में जल्द शुरू होगा एयरपोर्ट। आने वाले करीब दो वर्षों में पलामू और गढ़वा से देश के लगभग सभी प्रमुख शहरों तक जाना आसान हो जाएगा। पलामू और गढ़वा के लोग हवाई यात्रा भी कर सकेंगे। बता दें, केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पलामू गढ़वा के लिए एक साथ कई योजनाएँ पर काम कर रही है, जिसमें हवाई यात्रा के लिए आधारभूत संरचना के विकास से लेकर रेलवे और सड़क मार्ग का निर्माण तक शामिल है। ये बातें पलामू के सांसद विष्णु दयाल राम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कही। बीडी राम ने कहा है कि पलामू के लिए खुशखबरी यह है कि चिर प्रतीक्षित बरवाडीह चिरीमिरी अंबिकापुर रेल लाइन निर्माण की सभी अड़चनों को दूर कर दिया गया है। महारेल रोको आंदोलन से ट्रेन सेवा ठप। चक्रधरपुर रेल मंडल के अंतर्गत आने वाले बामड़ा स्टेशन पर सुबह छः बजे से ही ग्रामीणों ने रेल चक्का जाम कर दिया है। बामड़ा रेल क्रियानुष्ठान कमेटी के बैनर तले शुरू हुई महारेल रोको आंदोलन की वजह से हावड़ा मुंबई रूट पर चलने वाली ट्रेन जहां तहां खड़ी है। दक्षिण पूर्व रेलवे के रांची मंडल से चलने वाली ट्रेनों पर भी इसका असर पड़ा है। बता दें, संबलपुर बनारस एक्सप्रेस समेत कम से कम दो ट्रेनों को रद्द कर दिया गया। बामड़ा स्टेशन पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए। रेलवे के वरीय पदाधिकारी वहां मौजूद हैं और ग्रामीणों को समझाने में जुटे हुए हैं। पंद्रह साल का हुआ Jharkhand जगुआर। Jharkhand जगुआर पंद्रह साल का हो गया है। स्थापना दिवस के मौके पर Ranchi में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में डीजीपी अजय कुमार ने जवानों का उत्साह बढ़ाया। बता दें, आंध्र प्रदेश के ग्रेहाउंड की तर्ज पर नक्सल अभियान में Jharkhand जगुआर की भूमिका बेहद कारगर है। निर्माण के पंद्रह सालों में जगुआर की वजह से माओवादी समेत तमाम उग्रवादी संगठनों पर नकेल कसा है। नक्सलियों के खिलाफ Jharkhand के स्पेशल फोर्स ने अपना पंद्रहवां स्थापना दिवस मनाया। डीजीपी अजय कुमार सिंह जगुआर के पंद्रहवें स्थापना दिवस के मौके पर बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। दस हजार की घूस से करोड़ों की काली कमाई तक पहुँची ईडी। Jharkhand सरकार के चर्चित अभियंता वीरेंद्र राम पैसा राजनीति पहुँच के बल पर कानूनी दांव-पेच से बचते रहे थे। तेरह नवंबर 2019 को एसीबी ने वीरेंद्र राम के अधीन काम करने वाले जूनियर इंजीनियर सुरेश प्रसाद वर्मा को एक ठेकेदार की शिकायत पर दस हजार रुपये घूस के साथ दबोचा था। बता दें, सुरेश प्रसाद वर्मा जमशेदपुर में वीरेंद्र राम के मकान में रहते थे। एसीबी की टीम ने जब सुरेश वर्मा के ठिकानों पर छापेमारी की तब आवास से दो करोड़ चौवालीस लाख रुपए बरामद हुए थे। इस दौरान सुरेश वर्मा और उनकी पत्नी पुष्पा वर्मा ने दावा किया कि आवास से बरामद पैसे वीरेंद्र राम के हैं। यह पैसा उनके रिश्तेदार आलोक रंजन ने रखे थे।
Jharkhand में कफन प्रथा को हटाने के लिए एकजुट हो रहे संथाल जनजाति। Jharkhand में संथाल जनजाति अपने एक प्राचीन मृत्यु संस्कार को सुधारने के नए रास्ते पर हैं। इसके तहत कफन प्रथा को हटाने के लिए सभी एकजुट हो रहे हैं। सभी अब इस कफन प्रथा को हटाकर आर्थिक रूप से मदद करने का फैसला लिया है। Jharkhand के हजारीबाग जिले के चरही में लंबी बीमारी के बाद पिछले महीने पैंसठ वर्षीय टुंडा मांझी के निधन के बाद अंतिम संस्कार में करीब 200 लोग शामिल हुए थे। गांव के पास वन विभाग की जमीन पर उनका अंतिम संस्कार किया गया था। इस दौरान उनकी कब्र पर सैकड़ों लोगों ने कफन चढ़ाया था, जिससे वहां सिर्फ कफन ही कफन जमा हो गए थे। पाँच हजार मुकदमों में Jharkhand सरकार के फंसे हैं पैंतीस सौ करोड़ रुपए। Jharkhand सरकार के टैक्स कलेक्शन में बम्पर इजाफा हुआ है। लक्ष्य से पहले ही सरकार ने पाँच सौ करोड़ रुपए अधिक राजस्व की वसूली कर ली है। इसके साथ ही राज्य का वित्त मंत्रालय व्यवसायियों की सहूलियत के लिए कर समाधान योजना लाया है, जिसकी मदद से सरकार का राजस्व भी बढ़ेगा और कोर्ट कचहरी में टैक्स से संबंधित मुकदमों की संख्या भी कमी आएगी। विभिन्न कोर्ट में इस वक्त करीब पाँच हज़ार केस पेंडिंग है और उसकी वजह से Jharkhand सरकार का पैंतीस सौ करोड़ रुपए फंसा हुआ है। इस योजना से सरकार को पाँच सौ करोड़ रुपए टैक्स मिलने की उम्मीद है। सत्र से पहले नियोजन नीति ला सकती है Hemant सरकार। Jharkhand विधानसभा का बजट सत्र 27 फरवरी से 24 मार्च तक आहूत है। यह सत्र हंगामेदार होगा। पक्ष विपक्ष के बीच तकरार तय है। सदन में नियोजन नीति बड़ा मुद्दा है। बता दें, राज्य में युवाओं के नियोजन नीति को लेकर भाजपा सरकार को घेरेगी। वहीं सत्ता पक्ष का दावा है कि सत्र शुरू होने से पहले नियोजन नीति लेकर आएंगे। सरकार ने युवाओं के साथ संवाद किया है। राज्य में नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू करने के लिए विधानसभा सत्र से पहले रास्ता निकालना चाहती है। बजट सत्र को लेकर पक्ष विपक्ष अपनी अपनी रणनीति बना रही है। विपक्ष की ओर से भ्रष्टाचार के मुद्दे पर सरकार से जवाब मांगने की तैयारी है। Jharkhand के पलामू में तेरह वर्ष की बच्ची और भाभी से छेड़खानी। पलामू में तेरह वर्षीय बच्ची से छेड़खानी की जघन्य घटना हुई है। आरोपी ने बच्ची की भाभी के साथ भी छेड़खानी की है। सूचना मिलने के बाद हरकत में आई पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। घटना मेदिनीनगर टाउन थाना की है। पुलिस ने बताया है कि गिरफ्तार आरोपी से पूछताछ करने के बाद उसे जेल भेज दिया गया है। धन्यवाद।